जय हिंद दोस्तों, मैं हूं sawan कुमार और इस चैनल में आपको स्वागत करता हूं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि सिबिल स्कोर है क्या और सिबिल स्कोर अपना खुद से कैसे निकाला है या कैसे निकालने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है, आज के इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं दोस्तों कि सिबिल स्कोर है क्या। तो मैं एक पॉइंट लिखा हूँ आपके सामने कि सिबिल स्कोर है क्या, तो यहाँ से आपको देख लेना है। सबसे पहले सिबिल स्कोर है क्या, तो स्कोर कर्ज लेने के यानी कि जो आप ब्याज लेते हैं बैंक से, तो वहीं वो बोल रहा है कि कर्ज लेने की पात्रता को दर्शाता है यानी इंडिकेट करता है। यह लोन अदा करने के पिछले रिकॉर्ड और उस उसकी उसे लौटाने की क्षमता को आधारित होता है। मतलब इस स्कोर की रेंज होता है जो 300 से लेकर 900 के बीच होता है। स्कोर जितना ज़्यादा होता है लोन मिलने का संभावना उतनी ही बढ़ जाती है। दोस्तों कहने का मतलब कि सिबिल स्कोर है क्या, तो मैं ठेठ भाषा में आपको बता देता हूँ कि सिबिल स्कोर जो होता है कि हम लोग पहले से लोन लिए रहते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आपका स्कोर जो होता है कम और ज़्यादा बताता है। तो जैसे चेक कीजिएगा तो 300 या 900, 300 से लेकर 900 के बीच आपका स्कोर बताएगा और जितना जैसे 750, 700, 800 ऐसे दिखाएगा। तो जितना ज़्यादा लोन आपको स्कोर दिखाएगा उतना ही ज़्यादा संभवतः चांस होता है कि आपको लोन मिल जाए। जब आप चाहते हैं कि बैंक से लोन लेने के लिए, तो वहाँ पे बैंक वाले ने बोलता है कि जाइए आप सिबिल स्कोर को निकलवा लेके आइए या जांच करा लीजिए कि सिबिल स्कोर आपका कितना है। तो आपको कहीं भी किसी भी सेंटर या CSC center पे आप जाकर और ख़ुद से निकलवा सकते हैं कि सिबिल स्कोर कितना है आपका, और वहाँ से आपका CSC center पे जांच हो जाएगा कि सिबिल स्कोर कितना है, और वहाँ से आप प्रिंट लेकर और अपने बैंक के यहाँ लेकर जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों क्या करना है कि आपको अप, तो दोस्तों सिबिल स्कोर देखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने डिजिटल सेवा जो पोर्टल है वहाँ से लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों कुछ नीचे आइएगा ड्रैग करके, तो यहाँ पे देखिए शॉर्टकट आपको एक लिंक दिया गया होगा, इसमें देखिए यहाँ पे सिबिल लिखा हुआ है, इस सिबिल पर आपको क्लिक कर लेना है। दोस्तों जैसे ही सिबिल पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह के इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और देखने को मिल जाएगा टोटल आपको डिटेल फिल कर लेना है। तो यहाँ से दोस्तों डिटेल आपको फिल करने के बाद सबसे पहले पढ़ने से पहले यहाँ पे देखिए स्टेट सेलेक्ट स्टेट है, तो आपको स्टेट को पहले ही आपको क्या करना है सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों जैसे ही सेलेक्ट कीजिएगा तो सबसे पहले यहाँ देखिए फर्स्ट नेम, मिडिल नेम होगा तो मिडिल नेम और लास्ट नेम होगा तो इसमें लास्ट नेम डाल देना है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और यहाँ पे आपको चूज कर देना है, मेल है तो यहाँ पे, फीमेल है तो यहाँ पे और ट्रांसजेंडर है तो यहाँ पे। उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप क्या करना है, यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है, यहाँ पे मोबाइल नंबर और यहाँ पे इंटर पैन कार्ड डालना है। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, तो यहाँ पे अपने आधार कार्ड डाल देना है। आधार कार्ड डालने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, तो यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस पे क्लिक करके और परमानेंट एड्रेस डाल देना है। परमानेंट एड्रेस डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, पिन कोड डाल देना है।
उसके बाद क्या करना है, यहाँ से ड्रैग करके कुछ नीचे लेके आना है। नीचे लेके आइएगा तो ऑथेंटिकेशन टाइप पर आपको क्या करना है, अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो ओटीपी पे डालिए, और नहीं रजिस्टर्ड है तो यहाँ से फिंगर प्रिंट से कर लेना है। फिंगर प्रिंट में मांत्रो मांत्रा या मार्पो आप यूज करते होंगे तो यहाँ से करके और यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पर ओके करके और नीचे में आएगा यहाँ से प्रोसीड करने के लिए। यहाँ पे टोटल फिल करने के बाद उसके बाद प्रोसीड जैसे ही कीजिएगा तो आगे के किस तरह का इंटरफेस आता है ये चीज़ मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले टोटल डिटेल को फिल करके और प्रोसीड करके मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ही दोस्तों टोटल फिल कर दीजिएगा, एक बार आपको मिला लेना, मिलाने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे दोस्तों क्या करना है, टिक मार्क कर देना है और यहाँ पे जनरेट ओटीपी कर देना है। दोस्तों जैसे ही जनरेट ओटीपी कीजिएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर दोनों पे ओटीपी जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे ओटीपी को फिल कर देना है। चलिए मैं ओटीपी को फिल कर दे रहा हूँ और उसके बाद आपको क्या करना है आगे के स्टेप में बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है और जैसे ही दोस्तों वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कस्टमर का डिटेल, नाम दिखेगा, डीओबी दिखेगा, मेल या फीमेल है, यहाँ पे एड्रेस दिखेगा, परमानेंट एड्रेस करके। यहाँ पे आपको सिलेक्ट क्या करना है, डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर देना है। दोस्तों जैसे ही डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। दोस्तों टिक मार्क करने के बाद यहाँ पे देखिए mobile number, email ID, PAN number दोनों के तीनों के तीनों यहाँ दिखाएगा। यहाँ पे दोस्तों ऑथेंटिकेट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ऑथेंटिकेट पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे वॉलेट का पिन डाल देना है। वॉलेट का पिन जैसे ही डालिएगा दोस्तों तो यहाँ से आपको पे कर देना है। दोस्तों सीएससी के लिए सबसे अच्छा मौका है कि एक रुपये में अपना सिविल स्कोर जांच कर सकते हैं। तो चलिए मैं पेमेंट करके दिखा रहा हूँ वॉलेट पिन डाल के, ठीक है दोस्तों। वॉलेट पिन डालते हैं दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ से पे कर देना है। दोस्तों जैसे ही पे कीजिएगा तो आपका वॉलेट से एक रुपया पे होकर और इस तरह का कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ से भी रिपोर्ट करके रिपोर्ट देख सकते हैं और दोस्तों यहाँ से डाउनलोड रिपोर्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो ये आपका पीडीएफ ओपन हो गया और सामने आ जाएगा आपका रिपोर्ट, मतलब स्कोर चला आएगा। अभी शायद नहीं आ पाएगा क्योंकि हमारे यहाँ नेट का स्पीड कम है। दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा कि कैसे आपके पास अगर CSC center नहीं है, अगर आप एक आम जानता है तो कैसे अपना सिविल स्कोर जांच करेंगे फ्री में, वो भी सिर्फ पैन कार्ड के सहारे। तो नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा कि कैसे सिविल स्कोर को जाँच करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके लिए सबसे पहले कि आपको क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आएगा उसको प्रेस कर देंगे ताकि कोई भी ऐसा वीडियो मैं बनाऊं और सिविल स्कोर से रिलेटेड कोई भी वीडियो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.